साईं की बात। बच्चे, बहुत जल्द ना तुम्हें अच्छी खबर सुनने में मिलेगी। जो तुम बहुत दिनों से इंतज़ार कर रहे हो ना, वो तुम्हें मिलेगी मेरे बच्चे, जिसे सुनकर ना तुम झूम उठोगे और मेरे शुक्रिया करने तुम खुद आओगे। तुम देखना मेरे बच्चे। और हाँ, जो तुम्हारे घर पर मांगलिक कार्य चल रहा है ना, उसमें मैं खुद आऊँगा मेरे बच्चे। तुमने मुझे आमंत्रित किया है ना, और तुम्हारा साई ना आए, ऐसा कभी हो सकता है भला? तुमने मुझे बुलाया है ना, तो मैं ज़रूर आऊँगा, ज़रूर आऊँगा तुमसे मिलने। और सुनो, तुम्हारे घर पर जो यंत्र ऐसे हैं ना मेरे बच्चे, जो बंद हैं, उन्हें या तो बेच दो या किसी को दे दो मेरे बच्चे, या उसे दोबारा से ठीक करवा लो, मरम्मत करवा लो, नहीं तो इस तरह से बंद मत रखो मेरे बच्चे, वो तुम्हारे घर के लिए नकारात्मक ऊर्जा पैदा करता है। तो जो चीज़ें सही नहीं है उसे घर से या तो निकाल दो या उसकी दोबारा से मरम्मत करवा दो। और अपने कुछ बच्चों से कहना चाहता हूँ कि वो सब पर विश्वास करते हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन हर किसी पे अंधविश्वास करना सही नहीं है मेरे बच्चे। तो कुछ लोगों से सावधान रहो, आगे चलकर तुम्हें धोखा मिल सकता है। तो हर किसी पर विश्वास मत किया करो। जहाँ तुम कार्य करते हो, जो कार्यस्थल है तुम्हारा, तो मेरे बच्चे वहाँ पर थोड़ा सावधान रहा करो। हर किसी को अपना समझने की गलती मत किया करो, क्योंकि जो तुम्हारे साथ में अपना बनने का दिखावा करता है ना, पीठ पीछे वही तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन है मेरे बच्चे। और इसे तुम्हें समझना होगा, समझना होगा मेरे बच्चे, कौन तुम्हारा अपना है और कौन पराया। ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है तो हमेशा अपने आप में रहा करो, किसी से भी अपने मन की बातों को मत बोला करो, अपने तक ही रखा करो। और अगर ज़्यादा लगे तो अपने साईं से बोल दिया करो, मैं हूं ना, जब तुम मुझसे बोलोगे तो मैं सुनूंगा मेरे बच्चे, और तुम्हारा उसका समाधान भी निकालूंगा। और सुनो, तुम तैयार रहो, तैयार रहो शिरडी आने के लिए, क्योंकि तुम जाओगे कहीं और, तैयारी तुम्हारी कहीं और की होगी और अचानक तुम शिरडी आ जाओगे। तुम देखना मेरे बच्चे, तुम शिरडी आ रहे हो, तैयारी कर लो। और सुनो, मैं अपने कुछ बच्चों को समझाना चाहता हूँ कि अपने आप को इतना कोसा मत करो मेरे बच्चे, क्योंकि तुम जब भी मेरी पूजा करते हो मुझे तभी स्वीकार है। कभी-कभी मेरे बच्चे समय आगे पीछे हो जाता है, तो कोई बात नहीं ना मेरे बच्चे, कभी तुम व्यस्त हो जाते हो, कभी तुम्हारा स्वास्थ्य अच्छा नहीं होता, तो क्या हुआ मेरे बच्चे। तुम जब भी मेरा नाम पुकारोगे ना, जब भी अपने साईं को पुकारोगे, जब भी मेरी पूजा करोगे, तब मैं तुम्हारी इस पूजा को स्वीकार करूंगा। तुम हो ही इतने प्यारे मेरे बच्चे, तुम जब भी मुझे अपने मन से, भाव से बुलाते हो ना, पुकारते हो, मैं आ जाता हूँ मेरे बच्चे, मैं आ जाता हूँ। और सुनो, आज जो तुमने मुझे बनाकर खिलाया था ना, मुझे बहुत पसंद आया मेरे बच्चे, बहुत पसंद आया, मुझे बहुत अच्छा लगा।
और सुनो मेरे बच्चे, कल तुम्हारे बच्चों की परीक्षा शुरू हो रही है ना तो उन्हें माथे पर उदी का तिलक लगाना और वो बहुत अच्छे अंकों से उत्तीर्ण होंगे। मेरा आशीर्वाद है तुम्हारे बच्चों पर। चिंता बिल्कुल मत करना, बिल्कुल मत करना। और हाँ कुछ बच्चों की बातों में कभी मत आना मेरे बच्चे। कुछ लोग ऐसे बनावटी हैं जो तुम्हें अपनी ओर आकर्षित करते हैं। वो प्रयास करते हैं कि तुम उनकी बातों में आ जाओ, लेकिन आना मत मेरे बच्चे, क्योंकि वो धोखेबाज है। वो तुम्हें अपनी बातों में लेकर तुम्हें कल को धोखा दे सकते हैं। तो सावधान रहा करो ऐसे लोगों से मेरे बच्चे, बचकर रहा करो। बाकी समय समय पर मैं तुम्हें बताता रहूँगा। बाकी मैं हूं ना। तुम उदी ले रहे हो ना मेरे बच्चे, मेरा बहुत सारा आशीर्वाद है, लेकिन उदी के साथ साथ अपनी दवाइयाँ भी लेना शुरू करो मेरे बच्चे। खुश रहो मेरे बच्चे, हमेशा खुश रहो।